Hello friends, welcome to my YouTube channel tech credit. तो दोस्तों आज हम लोग बात करने वाले हैं कि आप एसबीआई के योनो एप्लीकेशन से घर बैठे कैसे Fixed Deposit ओपन करा सकते हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। चैनल पर अगर आप नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन का नोटिफिकेशन भी ऑन कर लेना। तो दोस्तों Fixed Deposit ओपन करने के लिए सबसे पहले ये जो डिपॉजिट वाला आइकन है हमें इसको ओपन करना पड़ेगा। इसको ओपन करने के बाद दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पे अलग-अलग ऑप्शन आ चुके हैं। माई डिपॉजिट के अंदर आपको deposit calculator, fixed deposit, recurring deposit, my dreams, other deposit करके पांच ऑप्शन आ चुके हैं। तो दोस्तों डिपॉजिट कैलकुलेटर में भी मैं आपको एक छोटा सा बता देता हूँ। जैसे डिपॉजिट कैलकुलेटर अभी खुला हुआ है, यहाँ से आप कैलकुलेट now कर सकते हैं। यहाँ पे आपको अमाउंट डालना है सबसे ऊपर, जैसे कि मैं यहाँ पे एक हज़ार डाल देता हूँ और ये टैक्स सेवर एफडी नहीं होगा तो नो करना है, सीनियर सिटीजन नहीं है तो नो करना है, रेसिडेंट इंडियन है तो आपको रेसिडेंट इंडियन कर देना है। फिर यहाँ पे आपको टेन्योर आ जाता है जो कि आपका कम से कम सात दिन से लेकर ज़्यादा से ज़्यादा दस साल तक रहता है। तो यहाँ पे जैसे मैं साठ मंथ डाल देता हूँ, मतलब पाँच साल के आसपास। तो यहाँ पे देख सकते हैं इंटरेस्ट आपको पे आउट क्या चाहिए, हाफ ईयरली चाहिए, मंथली चाहिए या फिर मैच्योरिटी पर आपको चाहिए। मैच्योरिटी मतलब जैसे आपका पाँच साल का लेते हो या तीन साल का फिक्स्ड लेते हो तो वो तीन साल या पाँच साल जब होगा आपका ख़त्म, उसके साथ ही इंटरेस्ट मिल जाएगा। मंथली करोगे तो हर महीना आपको इंटरेस्ट मिलेगा, क्वार्टरली करोगे तो हर तीन महीना पे आपको इंटरेस्ट मिल जाएगा और हाफ ईयरली अगर आप करते हो तो हर छठे महीने पे आपको इंटरेस्ट मिल जाएगा। तो कुछ इस तरह से ऑप्शन है। फिर यहाँ पे आप देख सकते हैं रिन्यू कर सकते हैं या फिर क्रेडिट टू अकाउंट करेंगे तो आपका फिक्स ख़त्म होने के बाद सीधा अकाउंट में पैसा आ जाएगा, या फिर रिन्यू करेंगे तो फिर से वो फिक्स में चला जाएगा। तो देख सकते हैं दोस्तों कुछ इस तरह से इंटरेस्ट रेट देख सकते हैं साढ़े छः परसेंट का दे रहा है पाँच साल में आपको। तो यहाँ से आप इंटरेस्ट रेट चेक कर सकते हैं। अब चलिए दोस्तों Fixed Deposit की बात करते हैं। डिपॉजिट यहाँ पे हम आ जाते हैं फिर से और माई डिपॉजिट ओपन हो चुका है। यहाँ पे आपको Fixed Deposit करना है तो Fixed Deposit वाले ऑप्शन को ओपन करना है। इसके बाद दोस्तों Fixed Deposit में यहाँ पे ओपन Fixed Deposit करना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे यहाँ पे आपको अमाउंट आ जाएगा और यहाँ पे आप देख सकते हो मैक्सिमम मिनिमम आपको हज़ार रुपये चाहिए और मैक्सिमम इतना रुपये का आप fd कर सकते हो। तो यहाँ पे मैं हज़ार डाल देता हूँ और यहाँ पे आपको सेविंग अकाउंट में बैलेंस होना चाहिए। तो यहाँ पे देख सकते हैं एक हज़ार सतासी अभी मेरे बैलेंस है, तो यहाँ से मैं इसे ट्रांसफ़र कर दूंगा। तो चलिए दोस्तों यहाँ से आपको ये भी सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद आपको ये करेंगे तो आपका टैक्स सेवर Fixed Deposit हो जाएगा, जो कि आपको नहीं करना है। यहाँ पे देख सकते हैं टैक्स सेवर Fixed Deposit का क्या क्या रूल है, यहाँ पे आप पढ़ सकते हैं। तो अभी हम लोग नॉर्मल Fixed Deposit की बात कर रहे हैं तो हम लोग को ये टिक नहीं करना है और नेक्स्ट कर देना है। जैसे ही नेक्स्ट करेंगे दोस्तों नेक्स्ट पेज में आपका टाइम आ जाएगा, कितने दिन के लिए आपको Fixed Deposit करना है। यहाँ पे आपको व्यू इंटरेस्ट रेट करके है तो इस पर आपको क्लिक करना है। इसमें आप इंटरेस्ट रेट अपना चेक कर सकते हैं। तो सबसे ज़्यादा अभी इंटरेस्ट 400 दिन का जो Fixed Deposit है उस पर मिल जा रहा है। इसके बाद दो साल से लेकर तीन साल वाले में आपको सात परसेंट का इंटरेस्ट रेट देखने को मिल रहा है। तो मैं यहाँ पे 400 वाला सेलेक्ट करता हूँ। फिर दोस्तों यहाँ पे 400 आ चुका है। अब दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं मैच्योरिटी डेट अपना 21 सितंबर 2024 होने वाला है। मतलब 21 सितंबर 2024 को आपको पैसा वापस मिल जाएगा इंटरेस्ट के साथ। अब नेक्स्ट करेंगे दोस्तों, नेक्स्ट करने के बाद यहाँ पे आपको Fixed Deposit में पे आउट कौन सा चाहिए, तो मैं मैच्योरिटी पर रखता हूँ ताकि एक ही बार अच्छा अमाउंट मिल जाए। तो यहाँ पे देख सकते हैं अस्सी रुपये मैच्योरिटी पर आपको मिल जाएगा, यानी अगले साल 400 दिन होने के बाद। मंथली करेंगे तो आपको हर महीने छः रुपये, क्वार्टरली करेंगे तो हर तीन महीने पे आपको अठारह रुपये, हाफ ईयरली करेंगे तो हर छः महीने पे छत्तीस रुपये मिलेंगे। तो कुछ इस तरह से आपको ऑप्शन दिए गए हैं। मैच्योरिटी करके मैं आगे बढ़ता हूँ, नेक्स्ट करता हूँ और यहाँ पे आपको क्या करना है, सिर्फ फिर से यहाँ पे रिन्यू करना है या फिर प्रिंसिपल अमाउंट का फिर से आपको फिक्स करना है या फिर इंटरेस्ट का आपके अकाउंट में आ जाएगा। कुछ ऐसा ऑप्शन यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है। तो यहाँ मैं क्रेडिट टू अकाउंट सेलेक्ट करके नेक्स्ट कर देता हूँ। जैसे ही नेक्स्ट करता हूँ एक बार आपको देखने को मिल जाता है। तो पूरा आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं। इंटरेस्ट रेट 7.10% का है। टोटल आपका मैच्योरिटी अमाउंट 1080 होगा। यहाँ पे नॉमिनी डिटेल चेक कर सकते हैं। यहाँ पे ये सेलेक्ट करके और मैच्योरिटी डेट भी देख सकते हैं दोस्तों। तो सारा डिटेल यहाँ पे आप एक बार कंफर्म हो जाएंगे और उसके बाद कंफर्म वाले बटन पे क्लिक कर देंगे। जैसे हम लोग यहाँ पे कंफर्म करेंगे, यहाँ पे कॉन्ग्रेचुलेसन का एक ऑप्शन आ जाएगा और अकाउंट नंबर भी आपको एक Fixed Deposit वाला मिल जाएगा। अब यहाँ से आप डाउनलोड भी कर सकते हैं अपना रिसीट। जैसे कि आप डाउनलोड करेंगे तो यहाँ पे आपके स्टोरेज में फ़ाइल डाउनलोड हो चुका है। अब दोस्तों एक बार मैं आपको दिखा देता हूँ Fixed Deposit आ गया है तो वो कैसा दिखेगा। तो यहाँ पे फिर से Fixed Deposit ओपन करेंगे तो यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा एक साल एक महीना तीन दिन। टाइम अभी बाकी है इंटरेस्ट को फिक्स चलने में। अब यहाँ से भी आप डाउनलोड कर सकते हैं और यहाँ से आप ईमेल कर सकते हैं। तो ये सब ऑप्शन है, यहाँ से आप अपना Fixed Deposit का जो भी है पेपर वो आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों आज का वीडियो यहीं पे समाप्त करते हैं।